सेवा जोहार दोस्तों, मैं rahul kannake इस वीडियो में आपका स्वागत है। आपने जो अभी ये मेरे पीछे आप बैकग्राउंड देख रहे हो, शाम हो गई है, मेरे ख्याल से छः बज रहे हैं। यहाँ पे मैदान है और मैदान में पीछे एक बड़ा पेड़ है। पेड़ को देख, जैसे मैंने पेड़ को देखा तब मेरा दिल हुआ कि मैं एक वीडियो बना दूँ, आपको भी बता दूँ जो मुझे सूझ रहा है, जो मुझे समझ रहा है। क्योंकि सबसे पहला पॉइंट लेते हैं कि भारत में निरीक्षण के आंकड़े अगर गवर्नमेंट के, किसी एनजीओ के, सबके आंकड़े अगर आप निकालेंगे तो ये नज़र आता है कि ट्राइबल समुदाय में शिक्षा लेने का जो स्तर है वो कम है। ट्राइबल समुदाय में शिक्षा को लेकर आज भी जागृति नहीं है, उदासीनता है। इन चीज़ों को जब हम पढ़ते हैं, समझते हैं, तो हमें यही लगता है कि शिक्षा के बारे में हम जागृति करनी चाहिए और वो करनी चाहिए, होनी चाहिए, क्योंकि आगे आने वाली रेस में हम तभी दौड़ पाएंगे जब शिक्षा का एक माध्यम हो। लेकिन उससे भी पहले की हम बात अगर करेंगे तो क्या ऐसा है जो ट्राइबल समुदाय बाकी शिक्षा के तंत्र से इतना लगाव नहीं ला रहा है, इतना लगाव लगा नहीं पा रहा है, ऐसा क्या सिस्टम हो गया है? तब हमें जाके ये समझ में आता है कि नहीं, यहाँ पे ट्राइबल एजुकेशन सिस्टम कुछ अलग था, कुछ डिफरेंट था। अगर आप बात करेंगे गोटुल की तो गोटुल में अलग तरीके से सिखाया जाता था, एक ब्लैक बोर्ड और एक बंद कमरा नहीं होता था, या फिर ऐसा भी नहीं होता था कि टीचर डांटे तो जाके वहाँ पे होमवर्क होता था। ये एजुकेशन था प्रकृति का, तो प्रकृति के साथ सिखाया जाता था। ये बहुत बड़ा रोल प्ले करता है आपके ज़िंदगी में कि आप प्रकृति को कैसे समझते हैं। जैसे कि हम हमेशा ही बात करते हैं कि आपके अंदर थोड़ा सा एजुकेशन कम हो ज़्यादा हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन व्यवहारिक जो नॉलेज है, जो कॉमन लोगों में काम आता है, वो नॉलेज अगर कम हो तो आपको मतिमंद बोलते हैं लोग, मूर्ख बोलते हैं, क्योंकि जो व्यवहारिक ज्ञान है उसको लेना बहुत ज़रूरी है। तो वैसे ही हमारे गोटुलों में प्रकृति के ज्ञान को बड़ा ही महत्व दिया था। हम आज मैथ देख रहे हैं, विज्ञान देख रहे हैं, हिस्ट्री देख रहे हैं, ये सब चीज़ें अपनी शैली में अलग तरीके से उनको सिखाई जाती थी। और उनके गोटुल हो चाहे आप गुरुकुल समझे, गुरुकुल भी वो कॉपी थी ट्राइबल एजुकेशन सिस्टम की, तो आप गुरुकुल ले या गोटुल ले, उसमें एक महत्वपूर्ण यूनिवर्सिटी और महत्वपूर्ण सब्जेक्ट था पेड़। और ये सब्जेक्ट आपको जितना लगता है कि एक बीज से पेड़ बनता है, वो बड़ा होता है, मेरे ख्याल से 200-300 साल भी जीता है और उसके बाद चला जाता है, तो इतना नहीं है। अगर आप एक पेड़ को सीखते हैं तो आप सीधी सुंदर ज़िंदगी गुजर बसर कर सकते हैं, इतना इसमें पावर होता है। लेकिन आप पढ़ेंगे कैसे, इसको सीखेंगे कैसे? चलिए, मैंने एक वीडियो में बताया था, फिर भी आज बता देता हूँ। एक पेड़ है, जिस पेड़ का सिस्टम जो है कि आ, <clears throat> मुझे बहुत सारे ईमेल आए थे और ये सवाल मुझे लाइव भी पूछा गया था कि kannake जी हम सात भंवर क्यों लेते हैं, लोगों की कॉपी क्यों करते हैं। पहला सवाल कि लोग जैसे सात फेरे ले लेते हैं शादी में, तो हम भी सात भंवर लेते हैं एंटी क्लॉकवाइज। तो ये एंटी क्लॉकवाइज जब हम चलते हैं, प्राकृतिक दिशा में जब हम भंवर लेते हैं, तो सात ही क्यों लेते हैं? आठ लेना चाहिए, नौ लेना चाहिए, या तीन लेना चाहिए, ऐसा क्यों नहीं होता? एक पेड़ है जिस पेड़ को साक्षी मानकर हमारे पुरखा शादी करते थे। पेड़ को साक्षी मानकर ही उसका पेन करसाड़ में उसका जो कोर मरा कहते हैं हम लोग, वो भी वही होता है। और आसाम में जाके देखेंगे आप तो किसी पेड़ के नीचे तुंडा निंग भी होता है। यानी हर जगह पे जो ट्राइबल फैला है वो अपने सभी निंग, सभी परंपराएं पेड़ों को छोड़कर करते ही नहीं। उन्हें अगर आप कंक्रीट के जंगल में यानी किसी शहर में ला के रख देंगे तो अपने परंपरा को नहीं निभा पाएंगे। उन्हें उन्हें एक पर्टिकुलर पेड़ लगेगा, उनके पूछे उनका पेन, उनके नीचे उस, उस पेड़ के नीचे उनका पेन सिस्टम लगेगा, बहुत सारी चीज़ें लगेगी। तो पेड़ पेड़ इतना ही क्यों इम्पोर्टेंट है? और पेड़ को जैसे मैंने कि बताया कि एक यूनिवर्सिटी है, कैसे, क्या है? जैसे कि पेड़ खड़ा है तो आप खड़े हैं। आप मान लीजिए कि एक पेड़ की जगह आप खड़े हैं और उस पेड़ को बहुत सारी डालियाँ आ गई। ये वो रिश्ते हैं जो आपके खून के रिश्ते हैं, जिसमें से कुछ बड़े रिश्ते हैं जो बड़ी टहनी है, लेकिन उसमें से कुछ छोटे भी रिश्ते हैं जिनके भी मायने आपके यहाँ बहुत ज़रूरी है। और ये सब रिश्तों को संभालते हुए आप ज़िंदगी जीते हो ना, तो ये यूनिवर्सिटी, मैं एक पेड़ को एक <laughs> यूनिवर्सिटी बोल देता हूँ क्योंकि बहुत कुछ सीखने को है। पेड़ के ऊपर एक पीएचडी हो सकती है। इतना बड़ा ज्ञान इस प्रकृति ने एक घटक के ऊपर बना दिया है जो कि आपको समझाएगा। इसके लिए किसी गुरु की ज़रूरत नहीं है कि कोई गुरु आएगा, दीक्षा देगा और फिर आपको इनका ज्ञान पता चलेगा। आप जाइए, प्रकृति के पास जाइए, समरस होने की कोशिश कीजिए, आपको बहुत सारी बातें समझ में आ जाएंगी। ये है पुनेम। पुनेम बहुत ज़्यादा सिखाया नहीं जाता, पुनेम बहुत ज़्यादा समझा जाता है। तो इसलिए अलग-अलग लेखक अपने अपने दृष्टिकोण से पुनेम को समझते हैं। पुनेम इतना गहन विषय है कि इसकी एक व्याख्या नहीं बन सकती। आप दूसरा लेखक उठा के उसको पढ़ेंगे तो उसको उसके नज़र से पुनेम अलग नज़र आएगा। मेरे वीडियो सुनेंगे तो शायद हो सकता है आपको पुनेम की डेफिनेशन और कुछ अलग लगे। तो कहने का तात्पर्य यह है कि पेड़ महत्वपूर्ण अंग है। अभी बात आती है कौन सा पेड़। अभी इसमें कौन सा पेड़, यह जो सवाल आता है, ये सवाल पुनेमी सवाल नहीं है। अगर आप पुनेम को मानते, प्रकृति को सारी नज़रों से देखते हैं, समानतावाद से देखते हैं, तो आप किसी एक पेड़ को बड़ा नहीं कहेंगे और किसी एक पेड़ को छोटा भी नहीं कहेंगे। तो इसका आधार ये है कि हर ट्राइबलों में अलग-अलग पेड़ को मान्यता दी गई है।
gond tribe में या गोंड समुदाय गोंदोला में रहने वाले सभी जनजातियों में ये एक मान्यता है कि जब यहाँ पे फसल नहीं थी या जब यहाँ पे ऐसा कुछ माहौल बना था जहाँ पे हमें फसल या खाने को कुछ नहीं मिलता था, तब गोंड समुदाय ने बहुत ज़्यादा गुजर बसर महुआ पे की है। महुआ का साज बना के पिया है, महुआ को खाया है, महुआ को उबाल कर खाया, महुआ के लड्डू खाया है, महुआ को अलग अलग पदार्थ बना के महुआ का सेवन किया और बहुत ज़्यादा दिन तक वो ज़िंदगी चली है। ऐसा हमारे पुरखाओं के पाटाओं में, कथाओं में आता है। इसलिए गोंड समुदाय आज भी अगर आप देखेंगे तो महुए की तरफ, पेन सिस्टम की तरफ इंगित करता है, महुए को पेन सिस्टम की तरफ देखता है। आज भी हमारे गांव में ये मान्यता है कि महुए के पेड़, चाहे वहाँ पे किसी का पेन हो नहीं हो, महुए के पेड़ के पास जब जाते हैं तो चप्पल उतार के सर पे पगड़ी बांध के ही जाते हैं। ऐसे नियम मैंने देखे। ये तरीका है प्रकृति को नमन करने का, ये तरीका है प्रकृति को thanks बोलने का, उसके करीब जाने का। सीधा हम पहले सवाल पे आते हैं कि सात जो भंवर लिया जाते हैं तो सात ये आंकड़ा आया कहाँ से? इसकी खोज अगर हम करेंगे तो बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगे, सात ये वो, सात वो, सात। लेकिन मुझे ये लगता है पर्सनली कि सात का आंकड़ा जो है वो इस पेड़ों को समझने के बाद ही आया होगा। जी हाँ, मुझे ये लगता है पर्सनली कि आपके पुरखाओं के पुरखाओं के पुरखाओं के पुरखाओं के पुरखा, यानी आपकी जो गई गुजरी जो पीढ़ी है, जो पच्चीसवीं तीसवीं या चालीसवीं पीढ़ी होगी, उस पीढ़ी ने भी पेड़ को माना है और आप भी आज पेड़ को मान रहे हैं। ये सिमिलर बात है। तो आपके पुरखाओं ने इस पेड़ को ज़रूर समझा होगा, इस पेड़ के नियम कानून को समझा होगा, तब जाके कुछ नियम कानून आपको दिए हैं। तो इस सात के नियम कानून इस पेड़ को समझने के बाद आपको समझ में आएंगे। चलिए हम बात करते हैं ये सात का आया, आया कहाँ से। तो पेड़ के पार्ट भी सात हैं। बिलासपुर गया था, बिलासपुर मिला था तिरुमल के पी प्रधान जी से, और यही बिल्कुल सवाल मैंने किया था कि सात बार आप करवाते हैं, जब गोंडी विवाह होता है, मड़मिंग होता है, तो सात भंवर करवाते हैं, तो क्या है इसका रीज़न? तो के पी प्रधान जी ने बढ़िया से बताया तो कि सात पार्ट होते हैं एक्चुअली। उसकी जड़, उसकी चमड़ी, उसकी टहनी, उसका फूल, उसका फल, उसका पत्ता, उसका तना और उसके बीज। ये सात जो चीज़ें होती हैं, इससे ही वो रिपीट हो जाता है। बीज से छोटा सा पेड़ बना, उसके बाद उसकी जड़ मजबूत हो गई, उसका तना बढ़ गया, उसकी डाल बढ़ गई, उसको पत्ते आ गए, उसको फूल आ गए, उसको फल लगे और फल से पूर्णता बीज बना। ये जो सर्कल पेड़ का चल रहा है, ये प्रकृतिवाद के शुरू से चल रहा है और अंत तक रहेगा।
और इसी नियम को, इसी यूनिवर्सिटी को हमारे पुरखाओं ने बड़े प्यार से समझाया और इसलिए इसको समझकर हमारे कल्चर में इसको पिरो दिया है। इसलिए सात भंवर होते हैं। आप भी कहीं सुनेंगे तो आपकी पुरखाएँ, आपकी माताजी वगैरह ये बताती है कि सात बहनों की कहानी भी बताती है। बहुत सारी जगहों पे वे सात बहनों की कहानी बताई जाती है और उस सात बहनों के लिए घर में कुछ अगर नया बनाया जाता है तो उनको ला के आंगन में डाल दिया जाता है। सबसे पहले उसे नवाला या नैवेद्य कहेंगे, वो भी डाला जाता है। सात बहनों की कहानी, ये सात की थ्योरी जो है ना, ये पूर्णतः से प्रेम के ज्ञान से आई है। और ये सात जो प्रकार है, आप मेरे पीछे जो आ, मेरे पीछे जो पेड़ है वो नीम मड़ा है, यानी खैरोदाई का पेड़ है। तो इसकी अगर आप स्टोरी देखेंगे तो इसके स्टोरी से आप बाकी पेड़ों की स्टोरी का अंदाज़ा लगा सकते हैं। इस नीम के स्टोरी को हम देखेंगे तो नीम का पेड़ आपके हर गांव में होता है। गांव में इमली, मरका यानी इमली, आम और नीम ये आपको दिखाए जाते हैं, दिखते हैं। किसी के घर में होंगे, किसी के आजू बाजू में होंगे, लोग उसको तोड़ते नहीं है, उसको बढ़ने देते हैं क्योंकि वो गांव में रहने वाला पेड़ है। तो ये गांव में क्यों रहता है? और मोस्टली आप खैरोदाई, जैसे कई कई क्षेत्र में शीतला माता बोलते हैं, बट खैरोदाई गोंडी नाम है। तो इस खैरोदाई को अगर हम पूजने जाते हैं तो हमें दिखता है कि गांव के पूर्व दिशा में मोस्टली ज़्यादातर, और खैरोदाई का जहाँ पे पेंटाना होता है वहाँ पे बड़ा नीम का पेड़ हमें नज़र आ जाता है। और जब गांव में किसी को बुखार हो रहा है, किसी को कुछ बीमारी हो रही है, तो माँ सबसे पहले नहा धो के पहले खैरोदाई के पास जाएगी, वहाँ से उके दो चार नीम के पत्ते लेके आएगी, वो पानी में ऐसे डाल के ही लाएगी और फिर वही पानी बच्चे को पिलाया जाता है। और मोस्टली केसेस में उस बच्चे का बुखार भी उतर जाता है। अभी कोई दूसरी बीमारी हो, कोई मलेरिया हो, टाइफाइड हो, तो वो अलग की बात है, लेकिन छोटा मोटा बुखार रहा तो वो उतर भी जाता है। ये मैंने बचपन से देखा है, मेरी माँ ने किया और मेरा भी बुखार उतरा है, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो ये कैसे होता है, इसके पीछे का वैज्ञानिक कारण क्या है? इसके पीछे का वैज्ञानिक कारण ये है कि आपके गांव में जो खैरोदाई होती है एक्चुअली इसी पेड़ की होती है। वो पत्थर की मूर्ति होती नहीं है, लकड़ी की पेन होती है मोस्टली महाराष्ट्र में अगर देखा जाए तो वो लकड़ी की पेन होती है और वो लकड़ी भी यूज़ की जाती है नीम की। तो इसमें अंधश्रद्धा वाला कोई भाग है नहीं। उसके बाद अगर देखेंगे कि नीम के पत्ते पानी में डाले हुए लाके पिलाया जाता है, तो इसके पीछे भी रीज़न है कि गांव में एक ऐसी मान्यता होती है हमारे गोंडियनों में कि खैरोदाई का मुख्य पेड़ नीम है। लेकिन नीम एक प्रकार का नीम नहीं है, नीम मेरे ख्याल से नौ या दस नीम है। अभी एग्जैक्टली मुझे पता नहीं है कि नौ है कि दस है, लेकिन नीम के अलग अलग प्रकार हैं। जैसे कि आप खट्टा नीम देख लेंगे वो अलग है, या आप देख लेंगे वो अलग है। मीठा नीम जो आप सब्जी में वगैरह डालते हो वो नीम अलग है। भुई नीम का नाम सुने हो, जो गोंडी में बोलते हैं भुई नीम, वो कहीं जंगल के क्षेत्र में भी आपको जहाँ पानी होता है वहाँ पे मिल जाता है। वो सबसे कातिल और कड़वा होता है, वो भी नीम होता है। नीम के अगर प्रकार देखेंगे तो आप जाएंगे तो बड़े बड़े पत्ते वाला एक बड़ा पेड़ आता है, उसे भी अलग प्रकार का नीम कहते हैं। मुझे पाँच छः तो पता है, उसके बाद के नीम मुझे पता नहीं है, लेकिन वो जंगल में होते हैं और उनके प्रकार उतने होते हैं। कहने का तात्पर्य ये है कि मैं आपको बोर नहीं करना चाह रहा हूँ, मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूँ कि इस पेड़ों के पीछे क्या रीज़न है। तो जब गोंडियनों में ऐसी एक बीमारी आई थी, जो लोग मर रहे थे उस बीमारी में, जिसे हैज़ा भी बोलते हैं या और कुछ बीमारी आई थी, तो उस बीमारी में खैरोदाई ने नीम के प्रकार है उन सभी को एकत्रित किया, उसकी एक औषधि बनाई, दवाई बनाई और वो लोगों को दी और लोग इससे बच पाए हैं उस महामारी से। तब से खैरोदाई का पेड़ नीम माना जाता है और खैरोदाई को जड़ी बूटी की जननी करके उसको पूजा जाता है। ऐसी कहानी आपको महुआ के पेड़ के साथ दिखेगी, ऐसी ही कहानी आपको काठ सावरी यानी वेलेक मड़ा के पास दिखेगी, ऐसी कहानी आपको साजा मड़ा के पास दिखेगी, ऐसी कहानी आपको बेल के मड़ा के पास दिखेगी, ऐसी परसा मड़ा और जो भी जितने पेड़ हैं वो अलग अलग कहानियों को बयां करते हैं। ये कहानियाँ हो सकता है हमारे पुरखाओं ने हमारे डिक्शनरी में ये कहानी इसलिए डाली हो क्योंकि हम इस पेड़ का जो महत्व है इसको भूले नहीं, इसको आगे तक लेके जाए और ये कहानी उनको भी पहुंचा दे। और इसलिए हमारे पुरखाओं ने जो कहानियाँ हमें बताई हैं, एक्चुअली वो कहानी नहीं तो इतिहास है, जिस इतिहास को जानने की बेहद ज़रूरी है, क्योंकि इस इतिहास को तो हम भूलते जा रहे हैं और किताबी इतिहास को रट्टा मारते जा रहे हैं, लेकिन क्या वो इतिहास सही है, ये भी एक सवाल तो पैदा होता है। तो इसलिए मौखिक नॉलेज को कम ना समझे। कोई आपको बोल देता है कि किस किताब में लिखा है, अबे लिखने की ज़रूरत क्या है जब हमारे माइंड इतने स्ट्रांग है, तो लिखने की ज़रूरत क्या है किसी इतिहास को। हम आज भी अपना इतिहास मुखोद्गत बता रहे हैं, जिसकी भौगोलिक दृष्टि से भी वो आज भी खड़ा है, तैयार है। तो हमें प्रूफ करने की क्या ज़रूरत है किसी को? हम जानते हैं हमारा इतिहास क्या है, हम अपने सगा भाइयों को बता रहे हैं, इसमें दिक्कत क्या है। तो इसलिए ये जो पेड़ होता है, ये पेड़ बहुत महत्वपूर्ण होता है। कभी टाइम मिले ना आपको भैया, तो आप जाइए, शांति से मोबाइल घर में रख दीजिए, शांति से निकलिए, किसी पेड़ के नीचे बैठ जाइए, बढ़िया से उस पेड़ के साथ संलग्न हो जाइए, समझना, उस पेड़ को पहले निहारिए, समझिए, देखिए, और आप वो पेड़ आपको संदेश आपके लाइफ में क्या देता है। डेफिनेटली आप हंड्रेड परसेंट उस पेड़ से गहरा संदेश लेकर घर चले जाएंगे। इतनी ताकत इस प्रकृति में, इस पेड़ों में होती है। आपका मूड बदल देता है, आपके ज्ञान के भंडार को और गहरा कर देता है। सिर्फ इस ज्ञान के भंडार को कैसे लेना है, इसकी तरकीब होना बेहद ज़रूरी है। आप अगर शांति से जाएंगे उसे समझने, आपको वो दुगना दे देगा। आप ज़बरदस्ती उसे काटने जाएंगे तो आपको कुछ नहीं मिलेगा। यही सिस्टम है। प्रकृति को सीखना है तो माइंड खुला करके जाना है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि सुबह उठ के तीन घंटे आप ध्यान साधना कीजिए।
हाँ ठीक है, आपके माइंड को एकाग्र करने के लिए वो चीज़ें ठीक है, बट हमारे गोंडियनों में कहीं पे भी किसी भी लिंगों ने मुझे ये करते हुए नहीं आ, सुना मैंने या पढ़ा भी नहीं कि जाइए आप किसी जगह पे बैठिए और ध्यान साधना कीजिए। कुपार लिंगों का कहना यही था कि आप प्रकृति को अगर समझना चाहते हैं तो खुले आँखों से समझिए, एकांत में जाइए, हर एक चीज़ को समझिए, आपके जीवन में वो परिवर्तन लाएगा। एक जगह पे जाके आप आपको अगर आंखें ही मिटना है तो आप घर में भी मिट सकते हैं, आँख घर में भी बंद कर सकते हैं। अगर आपको प्रकृति को सीखना है तो आँख खुली रखे और शांति से अपने माइंड में आने वाले ज्ञान को रोके नहीं और उसे आने दें। आप अगर ये चार पाँच दिन करेंगे, छठवें दिन आपको नज़र आएगा कि मेरे ज्ञान की गहराई में इजाफा हो रहा है, वो बढ़ रहा है, ये आपको समझ में आएगा। और इसीलिए आज भी गोटुल के कई भी सेमिनार होते हैं छत्तीसगढ़ में, तो वो थोड़ा सा शहर से हटकर होते हैं, जहाँ से आप प्रकृति को एक साथ लेकर चल सके। और आज भी हमारी परंपराएं नेंग, हमारे पेरसा पेन, हमारे फड़ा पेन ऐसी जगह पर ही होते हैं जहाँ पे हम लोग जाके थोड़ा सा संलग्न हो सके, एकाग्रित हो सके। तो दोस्तों मेरी थ्योरी तो यही कहती है कि जो सात का आंकड़ा आया है वो ऐसे ही अंगों से आया है और बहुत सारी चीज़ें जो हमारे लाइफ में आती हैं जाती है, अगर आप देखेंगे तो पेड़ और आपके ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है। सिर्फ आप यहाँ से हिल डुलते हैं और पेड़ वहीं के वहीं खड़ा रहता है, लेकिन ज़िंदगी वो भी जी रहा है, आप भी जी रहे हैं। आपके जीवन में ऐसा क्षण आता है जब आपको कुछ सूझता नहीं, क्योंकि सब छूटते चला जाता है। उसके भी ज़िंदगी में एक ऐसा क्षण आता है जिसे पतझड़ कहते हैं हम लोग, पत्ते बित्ते सब साथ छोड़ने लगते हैं, लेकिन कुछ समय के बाद, समय ऐसी दवा है जो काम करती है और कुछ समय के बाद उसे भी पत्ते आ जाते हैं। और हमारी भी ज़िंदगी में अगर हम संयम बरते तो हमारी ज़िंदगी में भी खुशियाँ लौट आती है। बहुत सारी चीज़ें हैं जिसको आप रिलेट कर सकते हैं। वीडियो बोलते बोलते मैंने बहुत बड़ा बना दिया है। अगर इस वीडियो को आखिरी तक देख रहे हैं तो मुबारक हो, आप पुनेम को पाना चाहते हैं और उसी दिशा में आप काम कर रहे हैं। तो बिल्कुल ऐसे ही ज्ञान को अर्जित करते रहे। ज्ञान कहीं से भी मिल सकता है, कोई भी दे सकता है, इसके लिए एक पर्टिकुलर चैनल की ज़रूरत नहीं है। जल्दी से जल्दी लाइव टुगेदर में कि यूट्यूबर्स को भी मैं लाइव लाऊंगा मेरे चैनल पे और उन्हीं से भी बात होगी, उनके चैनल के बारे में हम जानकारी लेंगे। और सभी यूट्यूबर लोगों को आप सब्सक्राइब करना है, क्योंकि जो कोयतुर गोंडियन मीडिया है उसको सामने लाना है। और सब अगर कहते हैं तो हम एक मीट भी रखेंगे जो कि ट्राइबल मीडिया का मीट होगा। ट्राइबलों में जो भी लोग काम कर रहे हैं सभी एक जगह पे मिलेंगे और अपने अपने अनुभव को शेयर करेंगे। जल्दी मैं इस बात पे काम कर रहा हूँ कि आने वाले कुछ समय में मैं समाज के छोटे बड़े सभी ट्राइबल को, यूट्यूबर को एक साथ लेके आऊँगा और इनको एक साथ लेके आपको इनकी जानकारी मिलेगी और तभी जाके हमारा जो मीडिया है वो सक्षम हो पाएगा। तो आज बहुत ज़्यादा बोर कर दिया मैंने, तो अगले <laughs> बार भी आपको ऐसे ही नॉलेज से बोर करूँगा। तो मिलता हूँ अगले वीडियो अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय सेवा, जय जोहार, जय आदिवासी, जय गोंडवाना, जय भीम।